नमस्कार, मैं कमलेश गौड़। आज फिर आपके सामने अगले टॉपिक के साथ जोखिम भरे खेलों में बीमा का महत्व। एडवेंचर स्पोर्ट्स जितने रोमांचक होते हैं, उतने जोखिम भरे भी होते हैं। अगर आप लोग या आपके बच्चे इन खेलों में जाते हैं तो आप एडवेंचर स्पोर्ट्स ट्रैवल बीमा ले सकते हैं। देखा गया है कि यात्रा की शौकीन लोगों के बीच एडवेंचर स्पोर्ट की दीवानगी बढ़ती जा रही है। ऐसी ट्रैवल एजेंसियाँ जो पर्यटन के दौरान एडवेंचर स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स का अनुभव भी देती हैं। इसमें ऊंचाई से बंजी जंपिंग, रेस लगवाना, स्कूबा ड्राइविंग या पैराग्लाइडिंग जैसी गतिविधियाँ हैं। ऐसी इन जोखिमों को देखते हुए बीमा करवा सकते हैं, जिसमें आमतौर पर इवेंट इंश्योरेंस कहा जाता है। उसके बाद है स्पोर्ट इंश्योरेंस। पॉलिसी धारक व्यक्ति या संस्थान को ऐसे खेल आयोजन से पहले, उसके दौरान या परिणाम स्वरूप होने वाली किसी दुर्घटना, चोट, बीमारी या किसी प्रकार की नुकसान की अनचाही परिस्थिति के लिए वित्तीय सुरक्षा प्रदान करता है। अलग अलग नियम। हर बीमा कंपनी के एडवेंचर स्पोर्ट्स ट्रैवल इंश्योरेंस के लिए अलग अलग पॉलिसी होती है। कुछ कंपनी कुछ कंपनी उपभोक्ता का पूरा शारीरिक जाँच करके बीमा करती है और कुछ कंपनी ज़्यादा जोखिम वाले इंश्योरेंस को इसमें शामिल नहीं करती। अतः आप अपनी ज़रूरत के अनुसार बीमा खरीद सकते हैं और अपनी ज़रूरत के अनुसार बीमा पॉलिसी लें। इसको ऑनलाइन भी खरीदा जा सकता है। उसके बाद बीमा के फ़ायदे, चोट का खर्च मिलना, एंबुलेंस का किराया मिलना, नर्सिंग का सारा खर्च मिलना, कोई आकस्मिक अगर चिकित्सा करवानी पड़े उसका खर्च भी इसमें शामिल है। खिलाड़ी के गंभीर चोट के बाद अगर कोई फिजियोथेरेपी प्रशिक्षण लेना है, वह प्रशिक्षण कुछ महीने या कुछ दिन के लिए हो सकता है। तो बीमा से जुड़े इस उपचार के लिए सभी खर्चों से बचा जा सकता है या सभी खर्चों का भुगतान बीमा कंपनी के द्वारा किया जाएगा। बीमा योजना में दांत की चोटों को भी शामिल किया जाता है, जबकि सामान्य पॉलिसी में ऐसा नहीं किया जाता। कुछ बीमा पॉलिसी में दुर्घटना के बाद अगर मृत्यु हो जाती है तो परिवार को इसमें एक मुश्त राशि का भुगतान किया जाता है, जैसे विमान दुर्घटना या अन्य कोई प्राकृतिक आपदा आदि इसमें शामिल हैं। मेरा अगला पॉइंट है कि बीमा कैसे काम करता है। जो स्पोर्ट्स एडवेंचर में जाने वाले खिलाड़ी या प्लेयर या पर्यटक अगर चोटिल हो जाएँ या उसमें खेलने में असमर्थ हो जाएँ, तो स्पोर्ट्स इंश्योरेंस उसे एक मुश्त राशि देता है या उससे वहाँ से एक मुश्त राशि मिलती है, रकम मिलती है इतनी। तो यह रकम पूरी कर मुक्त होती है। इसके पीछे अवधारणा यह है कि एक मुश्त भुगतान से उस खिलाड़ी को उसके बाकी जीवन के लिए वित्तीय सहायता के रूप में पर्याप्त धन मिल सके। जैसे पाँच साल के अनुबंध वाला कोई खिलाड़ी या संस्थान से जुड़ा खिलाड़ी अगर चोटिल हो जाए, होने पर असमर्थ हो जाए खेलने में तो उपचार के चलते उसके अगले दो तीन वर्षों की राशि का नुकसान होने की संभावना रहती है। ऐसी स्थिति में खुद को बचाए रखने के लिए हम बीमा करा सकते हैं या बीमे का करवाना आवश्यक हो जाता है। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। मेरे channel GAUR HS educational tip को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार, thank you.